लाभ हानि का आपका एक महत्वपूर्ण अध्याय, लाभ हानि एक महत्वपूर्ण अध्याय, एक महत्वपूर्ण चैप्टर है। और लाभ हानि को पढ़ने के लिए प्राय बड़े बड़े सूत्र का प्रयोग किया जाता है, बड़े बड़े नियमों का प्रयोग किया जाता है। लेकिन अगर आप लोग थोड़ी सी मेहनत कर देंगे, थोड़ा सा साथ दे देंगे, तो यकीन मानिए हम आपके लिए लाभ हानि एकदम आसान कर देंगे, एकदम हलवा बना के रख देंगे। माने वास्तव में गणित एकदम आसान है, लेकिन आपको समझना पड़ेगा, आपको हल करना पड़ेगा, आपकी उसकी जो गहराई है वहां तक जाना पड़ेगा, उन सभी तथ्यों को समझना पड़ेगा, तब जाकर इस अध्याय को हम और आप बड़े गर्व से कह सकते हैं कि वास्तव में गणित बहुत आसान है। लेकिन उसके लिए कॉपी कलम लेकर बैठिएगा, जोड़ घटाना, गुणा भाग, रूल ऑफ डिविजिबिलिटी, विभाज्यता का नियम, इतना चीज आपको आना चाहिए, क्योंकि हम आपको जोड़ घटाना, गुणा भाग ये सब नहीं पढ़ाएंगे। केवल केवल हम जो आपको पढ़ाएंगे डायरेक्ट मुद्दे की बात करेंगे, कैसे हल करना है, वो भी बिना किसी फार्मूले के। जी हाँ, आप एकदम सही सुन रहे हैं, बिना किसी फार्मूले के। हम पूरे अध्याय में कहीं भी फार्मूला यूज नहीं करेंगे। आइए अब हम बढ़ते हैं सवाल की तरफ। सवाल कैसे आता है, पहले तो आपको ये समझना है कि लाभ और हानि का कॉन्सेप्ट क्या है। एकदम मैं सरल भाषा में समझाऊंगा, मैं उम्मीद करता हूं कि आप उस सारी भाषा को समझेंगे, प्रश्नों का उत्तर भी देंगे। एक एक करके उन सभी चीजों को हम समझते हैं और आप भी समझते चलिएगा, अगर वास्तव में आपको गणित आसान करनी है तो। चलिए देखिए कैसे। देखिए, पहली बात तो आपको पता होगा ये लाभ हानि बट्टा उपरिव्यय, ये सही बहुत सारी ऐसी शब्दावली होती है जिनको परीक्षा में जब प्रश्न आते हैं तो हम बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं। सर उपरिव्यय क्या होता है, लाभ कब हानि कब बट्टा, तो ये सारे कॉन्सेप्ट को हम एक उदाहरण देकर एक कहानी के माध्यम से समझाएंगे। उम्मीद करते हैं वो कहानी का माध्यम आपको बेहतर लगेगा, आपको समझ में आएगा और परीक्षा में बेहतर स्कोर करने में आपकी मददगार होगा। तो एक एक पॉइंट को लिखते चलिएगा, समझते चलिएगा, नोट्स साथ में बनाते चलिएगा, अन्यथा आप स्वयं समझिएगा कि इसके जिम्मेदार आप होंगे, अन्य कोई व्यक्ति नहीं होगा। और ये क्लास पूरी तरह से लाइव और पेड क्लास के लिए चल रही है। जो पेड क्लास के मेंबर थे वो वीडियो आराम से देखें, नोट्स बनाते चले और एक एक कदम आगे बढ़ाते चले। तो यहाँ पे देखिएगा, पहली बात, जैसे मोहन कोई व्यक्ति था, मोहन एक व्यक्ति था, उसने मोहन एक व्यक्ति था, उसने क्या क्या किया ध्यान से देखिएगा। उसने 100 रुपए का एक सामान खरीदा, 100 रुपए का एक सामान या 100 रुपए की एक कॉपी खरीदी। कितने की? 100 रुपए की उसने एक कॉपी खरीदी। उस 100 रुपए की कॉपी को, 100 रुपए की कॉपी को खरीदने के बाद जब उसे घर लेकर आया तो उस कॉपी को अच्छी तरह से बाइंडिंग करने पर, जो बाइंडिंग किया जाता है, उस पर उसने 10 रुपए का खर्च किया। क्या किया? 10 रुपए का खर्च किया। इसे लाने के बाद कॉपी को अच्छे से बाइंडिंग करना, कलर करना, 10 रुपए की बाइंडिंग किया। ठीक, अब यहाँ पे दो कंडीशन बनती है। उसके बाद मोहन ने उसके बाद मोहन ने उस कॉपी को अगर 120 रुपए में बेच दिया, एक कंडीशन। दूसरा, उसे 90 रुपए में बेच दिया। अगर वो उसे 90 रुपए में बेचेगा तो क्या होगा, 120 रुपए में बेचेगा तो क्या होगा। बहुत ध्यान से बात को समझिएगा, बहुत ध्यान से। यहां पे आपको सारी बातें समझ में आ जाएगा। या मोहन ने दो कॉपियां खरीदी, ऐसे समझिएगा, मोहन ने 100-100 रुपए की बाजार से दो कॉपियां खरीदी। कितनी? दो कॉपियां या दो किताब खरीदी, और उसमें 10-10 रुपए की, 10-10 रुपए की बाइंडिंग खर्च लगा। उसे बाइंडिंग करने का, उसे अच्छा बनाने के लिए 10-10 रुपए का बाइंडिंग खर्च हुआ। अब वो उसको एक 120 रुपए का, एक 90 रुपए का बेचना चाहता है। अब उससे किस सौदे में लाभ होगा, हानि होगा, आप यकीन मानिए आपको कोई फार्मूला नहीं लिखवाएंगे, आप बस कॉन्सेप्ट समझ जाएंगे। अब आप ये बताइए उसे लाभ हुआ या हानि हुआ, तो आप कहेंगे सर ये तो कंफर्म स्पष्ट दिख रहा है कि भैया जब वो 100 रुपए का सामान लाया 110 रुपए, आप कहेंगे सर 100 रुपए का लाया 120 का बेचा है तो उसे 20 रुपए का फायदा होगा। जी नहीं, अगर किसी भी की खरीदी गई वस्तु में, किसी भी खरीदी गई वस्तु में कोई अतिरिक्त खर्च जुड़ता है, जैसे परिवहन, भाड़ा, टैक्सेज, तो वह भी क्रय मूल्य कहलाता है, जिसे आप शॉर्टकट में सीपी कहते हैं। क्या कहते हैं? सीपी, कॉस्ट प्राइस कहते हैं। SP, selling price, profit, loss, ये शब्दावली किताबी भाषा हम लोग प्रयोग नहीं करेंगे। अब वो 110 रुपए जो है उसका सामान खरीद पड़ी, और वह अगर 110 रुपए का सामान 120 रुपए का बेचा तो प्लस 10 माने लाभ, प्लस 10 का लाभ। लेकिन वही सामान 110 का पड़ रहा है और यहाँ पे बेचारा 90 का बेच रहा, सामान 110 का पड़ रहा है, ठीक, ये 10 रुपए अपरिव्यय कहलाता है, अतिरिक्त खर्च को अपरिव्यय कहते हैं। तो वह कितना, यहाँ 20 रुपए का उसे नुकसान हुआ। तो ये था हमारा इतना जानने का लाभ और हानि क्या होता है। जब कोई दुकानदार, कोई व्यक्ति कोई वस्तु खरीदता है, कोई वस्तु खरीद कर लाता है, ध्यान समझिएगा, जब कोई दुकानदार जब कोई वस्तु खरीद कर लाता है, वस्तु खरीद कर लाया, जब खरीद कर लाने के बाद जितने में उसे बेचता है, जितने में उसे बेचता है, यदि वस्तु से कम कीमत मिली तो हानि हुआ और ज्यादा मिली तो लाभ हुआ। कम मिली तो हानि और ज्यादा मिला तो लाभ। Clear concept? अब क्लियर हुआ ना? दूसरी बात कि दुकानदार कभी कभी सामान न बिकने की दशा में बट्टा देता है, छूट देता है, ताकि सामान बिक जाए। कहते हैं अब सेल लगी है, इस त्योहार की सेल लगी है, उस त्योहार की सेल लगी है। अब सेल की बात करते हैं तो सेल माने बेचना भी तो होता है, लेकिन इस सेल में जो इस सेल की बात की जा रही है, इस सेल का एकमात्र उद्देश्य होता है कि सामान को बेच दिया जाए, उसके लिए छूट दी जाए, बट्टा दिया जाए।
बट्टा दिया जाता है, छूट दिया जाता है, वो भी हम लोग पढ़ेंगे। छूट जो होता है वो हमेशा विक्रय मूल्य पर होता है, छूट विक्रय मूल्य पर होता है, लेकिन जो लाभ होता है वो क्रय मूल्य पर होता है। आइए इस कॉन्सेप्ट को भी समझने का प्रयास करते हैं। दोनों बातें समझ लेंगे। देखिए बिना बेसिक समझे हम लोग कितना भी पढ़ लें, सवाल को हल करने में दिक्कत है। मान लीजिए एक टी शर्ट है, E-Learning With Durgesh की माना टी शर्ट है। अब वो टी शर्ट एक दुकानदार 200 रुपए का खरीद कर लाया। खरीद कर लाने के बाद वो इस पर चाहता है कि 50 रुपए का लाभ ले। क्या लगता है? 50 रुपए का लाभ रखो। तो जब ये 200 हो गया, ये हो गया CP, selling price, CP cost price, cost price माने 200 का खरीद कर लाया, माना 200 का खरीद कर लाया। अब वो इस पर 50 रुपए अधिक अंकित करता है, ये लाभ लेता है। अब ये लाभ लेकर जब बेचेगा तो ये हो जाएगी उसकी सेलिंग प्राइस, वो हो जाएगी इसकी सेलिंग प्राइस। हम एकदम आसान भाषा में समझाएंगे, ये हो जाएगी सेलिंग प्राइस 250 रुपए। कोई फार्मूला यूज नहीं करना है, लेकिन उसके पहले आपको टॉपिक को जो तथ्य है उनको समझना होगा। अब वो 250 रुपए जो था वो क्या निकला? Selling price. अब हमसे हमारी बात हुई, मैंने कहा यार बच्चों को कुछ छूट दिया जाए, उसने कहा मैं 20% का डिस्काउंट दूंगा। डिस्काउंट, छूट, बट्टा। तो जो छूट या बट्टा होगा वो हमेशा इस मूल्य पर मिलेगा, माने 250 पर वह 20% का छूट देगा। किस पे देगा? 250 का पे क्या मिलेगा? जो डिस्काउंट है, जो छूट है, वो 20% किस पर मिलता है? हमेशा किस पे? विक्रय मूल्य पर होता है। माने यहाँ पे दो मूल्य होते हैं, एक सीपी होता है और एक एसपी होता है। ये दोनों बात आप समझिए ध्यान से, दोनों बात समझ गए। आइए मैं इसे और बेहतर तरीके से समझाने का प्रयास करता हूं। देखिए किसी वस्तु का एक होता है प्रॉफिट लाभ। सीपी क्या हो गया? जिस वस्तु पर कोई वस्तु खरीद कर लाई जाए, जिस मूल्य पर, वो हमेशा सीपी होता है। जैसे अगर मोबाइल कोई कंपनी, जैसे एप्पल का देखा जाए, एमआई को देखा जाए, सैमसंग को देखा जाए, नोकिया को देखा जाए, तो ये जब मोबाइल बनाती हैं तो अलग अलग जगह से वस्तु लाने के बाद जब फिनिश गुड मोबाइल बनाती हैं, उसका जो मूल्य होता है वो उनके लिए सीपी होता है। वो क्या होता है? सीपी, कॉस्ट प्राइस। माने उसको बनाने में कितने पैसे लगे, वो क्या हो जाएगा? कॉस्ट प्राइस हो जाएगा। अब उसे मार्केट में जब बेचती हैं तो उसमें दो चीजें होती हैं, प्लस या जब प्लस और माइनस के बाद बेचती हैं तो एसपी हो जाएंगी, तब वो क्या हो जाती है? एसपी। इसे आप सेलिंग प्राइस कहते हैं, वो विक्रय मूल्य हो जाता है। इसे हम क्रय मूल्य कहते हैं।
इसे हम क्रय मूल्य कहते हैं। कभी कभी लागत मूल्य भी देता है। देखिए परीक्षा की भाषा जो होती है थोड़ी सी अलग होती है। और ये जो एसपी होती है ये विक्रय मूल्य होता है, ये होता है विक्रय मूल्य। अगर यहां पे क्रय मूल्य जो भी रहा, एवरीथिंग कुछ भी रहे, कोई दिक्कत नहीं है। अगर क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य ज्यादा है तो मतलब ज्यादा है, माने क्रय मूल्य से अगर विक्रय मूल्य ज्यादा है तो ज्यादा है मतलब तो क्या होगा, लाभ होगा। जब क्रय मूल्य जो एसपी है अगर ये ज्यादा है, अगर एसपी अगर ज्यादा है तो यहाँ पे क्या होगा, प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट होगा। लेकिन अगर इससे इसी तुलना हो रही है, ठीक, लेकिन अगर यहाँ पे एसपी इससे कम या माइनस है तो वहां पे लॉस होगा। तब क्या होगा, वहां पे लॉस होगा। मतलब बात साफ है, मतलब एक बात साफ हो गया कि जो एसपी और है तो किस पर करता है, प्रॉफिट लॉस हमेशा सीपी से होता है। क्लियर हुआ? प्रॉफिट और लॉस जो होता है वो किससे होता है, वो हमेशा सीपी से होता है। माने सीपी से ही कौन आधारित होता है, प्रॉफिट एंड लॉस। क्लियर? यहां तक किसी व्यक्ति को कोई दिक्कत, यहां तक किसी व्यक्ति को कोई दिक्कत? हमने यहां तक आपको यह समझा दिया कि जो क्रय मूल्य होता है, कॉस्ट प्राइस होता है, जो क्रय मूल्य होता है, इस पर कौन निर्धारित होता है, इस पर लाभ और हानि। माने यही ये बताता है कि फायदा होगा या घाटा, लाभ होगा या हानि। क्लियर? कोई डाउट? अब आगे बढ़ते हैं, क्योंकि देखिए भाषा है, जब आपको पढ़ना है बिना सूत्र के, मैंने आपको पहले वादा किया कि हम यहाँ पे कोई सूत्र का प्रयोग नहीं करेंगे, हम आम बोलचाल की भाषा के आधार पर पूरी गणित को खत्म करेंगे, तो कहीं ना कहीं इस तथ्यों को समझना होगा ताकि कहीं प्रश्न आ जाए मैं सीधा बता दूंगा ये खरीदा इतने पे तो लाभ इतना हुआ। जैसे 500 रुपये कोई वस्तु लाके 600 में बेचा, ये कितना हुआ, 100 रुपये का लाभ, कितने 500 में, परसेंट 20% का लाभ। अभी आप मुंह से बताना शुरू करेंगे, जुबान से, बिना कॉपी पेन उठाए, लेकिन उसके लिए बेसिक बातें समझनी पड़ेगी। अब हम बात करते हैं यहाँ से डिस्काउंट। अब हम बात करेंगे डिस्काउंट, छूट की। जो छूट किस पर दिया जाता है, जो विक्रय मूल्य होता है, इसे हम एसपी कहते हैं। ये तो बात समझ गया, एसपी क्या हो गया, सेलिंग प्राइस, विक्रय मूल्य। जब कोई वस्तु नहीं बिकती या वस्तु को ज्यादा बेचना होता, वस्तु की ज्यादा बेचने के लिए सामान सस्ती कर दो, और सामान सस्ती करने के लिए उसमें छूट दिया जाता है। त्यौहार के समय आपने प्राय देखा होगा, त्योहारों के समय फिर आपने देखा होगा कोई तर त्यौहार या कोई भी ऐसी परिस्थितियां जब जन्म ले लेती हैं, उस समय क्या किया जाता है, यहाँ पे छूट दिया जाता है ताकि वस्तु ज्यादा बिके, ज्यादा लोग ले। उसके लिए हमें क्या करना होता है, ये हम SP, तो जो सेलिंग प्राइस को जो छूट होता है, अब इस पे दिया जाता है छूट, डिस्काउंट, जिसे हम बट्टा भी कहते हैं। तो जो बट्टा होता है वो हमेशा सेलिंग प्राइस पर लगता है, माने जो विक्रय मूल्य होता है उस पर लगता है। और जो विक्रय मूल्य होता है, जो विक्रय मूल्य होता है माने जो SP होता है, इसमें प्लस या माइनस माने प्रॉफिट या लॉस दोनों होता है। ध्यान दीजिएगा, SP जो होता है, ठीक है, तो यहाँ पे SP जो होता है, यहाँ पे प्रॉफिट और लॉस दोनों होता है। SP में प्रॉफिट भी होगा, लॉस भी होगा। अगर आपको इतनी भूमिका, इतनी चीजें समझ में आ गई हो, तो अब हम लोग कुछ नई चीजें पढ़ेंगे। आप पहले इतनी बातें समझ लीजिएगा जितना हमने आपको समझाया बेसिक, क्योंकि देखिए परीक्षा का पैटर्न बदल रहा है, परीक्षा का लेवल बढ़ रहा है और परीक्षा में बड़े बड़े प्रश्न आ रहे हैं और हम आप देख के डर जाते हैं। लेकिन वास्तविकता यह है, अगर हम और आप ईमानदारी से तथ्यों को पढ़ेंगे, तथ्यों को समझेंगे, तो गणित वास्तव में आसान है। इतनी आसान है जितना हम और आप सोच भी नहीं सकते। लेकिन उसके लिए आपको रेगुलरिटी चाहिए, आपको लगातार पढ़ना पड़ेगा, परिस्थितियों से समझौता करना पड़ेगा और अपना बेस्ट देना पड़ेगा। इस बात की गारंटी है कि गणित की जो डर, गणित से जो आपकी दूरी है वो पूरी तरीके से समाप्त हो जाएगी। समझ में आ गया? अब मैं एक बार आपको एग्जाम्पल के मेथड से समझाना चाहूंगा। इस टॉपिक को स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और टेलीग्राम पे durgeshsir सर्च करके आप E-Learning with Durgesh से जुड़े रहिएगा, ठीक है। वहां पे आपको online class, notes, video lecture और अन्य सभी तथ्य उपलब्ध करा दिए जाएंगे। साथ ही साथ ऑनलाइन क्लास के लिए 6306344367 पर संपर्क करेंगे। E-Learning with Durgesh का ऑफिस पे व्हाट्सएप करके online class, note, video lecture सभी जानकारी मिल जाएगी। इसकी स्क्रीनशॉट क्लिक कर लीजिए, एक बार इसकी स्क्रीनशॉट क्लिक कर लीजिए। बाकी आपको मैं एक एक करके सभी तथ्यों को समझा दूंगा और आप यकीन मानिएगा, यह बात स्वीकार करेंगे कि गणित सबसे आसान विषयों में से एक है। इसकी भी स्क्रीनशॉट क्लिक कर लीजिए जो मैंने आपको स्टार्टिंग में समझाने के लिए जिसका मैंने प्रयोग किया था। क्लियर? स्क्रीनशॉट हो गया।
अब आइए, अब हम लोग सवाल हल करते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, सवाल हल करेंगे। अब हम लोग ये देखेंगे कि प्रश्न की भाषा को परीक्षा में कैसे जानते हैं, बिना किसी नियम, बिना किसी फार्मूला। याद रखिएगा, मैं आपसे वादा किया हूं, कोई नियम कोई फार्मूला नहीं, केवल आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, फायदा हुआ, घाटा हुआ, क्या हुआ। प्रश्न लिखिएगा, प्रश्न लिखिएगा। राम एक वस्तु को 500 रुपए में खरीद कर, 500 रुपए में खरीद कर 600 रुपए में बेच दिया। राम एक वस्तु को 500 रुपए में खरीद कर 600 रुपए में बेच दिया, तो राम को इस सौदे में, राम को इस सौदे में कितने प्रतिशत का लाभ या हानि हुई? कहेंगे सर आपने तो परसेंट निकालना हमें सिखाया ही नहीं। हाँ, तो इसीलिए कि मैं कोई रूल सिखाऊंगा ही नहीं, मैं कोई नियम सिखाऊंगा ही नहीं, मैं तो आपको बेसिक बताने जा रहा हूं। कहेंगे राम एक वस्तु क्या करता है, 500 रुपए में खरीदा और 600 रुपए में बेच दिया, उसे कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होगा? कहेंगे सर आइए हम इस बात को समझते हैं, बिना नियम बिना सूत्र के, केवल बेसिक फार्मूला यूज करना, एकदम बेसिक अपने दिमाग का यूज करना और यही परीक्षा में यूज करना। फार्मूला याद करोगे भूल जाओगे, लेकिन बेसिक समझोगे कभी जिंदगी में नहीं भूलोगे मेरी तरह। चलिए देखिए, अब हम लोग हल करने का प्रयास करते हैं। राम ने 500 रुपए की वस्तु खरीदी, कितने में बेच दी? 600। ध्यान समझिएगा, दुकान एक व्यक्ति 500 रुपए में सामान खरीदा और 600 रुपए में बेच दिया। 500 में खरीद कर 600 रुपए में बेच दिया, तो फायदा हुआ या घाटा? 500 रुपए में खरीद कर 600 रुपए में बेच दिया, लाभ हुआ या हानि? सीधी सी बात है यार, 500 रुपए कोई सामान खरीदेगा, 600 रुपए का बेचेगा, तो मैंने स्टार्टिंग में बताया था ये बात, यहाँ पे मैंने बता दिया, अगर एसपी ज्यादा है सीपी से तो प्रॉफिट, एसपी सीपी से कम है तो लॉस, ये मैंने यहाँ पे समझा दिया था। तो सीधी सी बात है, आपने देखा कि सर यहाँ पे 100 रुपए का लाभ हुआ, 100 रुपए की प्रॉफिट हुई, तो हमने लिख दिया 100 रुपए। कितने में हुई? तो हमेशा जो प्रॉफिट या लॉस होता है हमेशा क्रय मूल्य में होता है, यह भी मैंने आपको बता दिया, सीपी में होता है। और जो छूट होता है वो लिखित मूल्य, अंकित मूल्य, विक्रय मूल्य पर होता है। अंकित मूल्य भी कहते हैं, लिखित अंकित मूल्य जो डब्बे पे लिखा होता है, अंकित मूल्य, सेलिंग प्राइस वो भी होता है। अब क्या करेंगे, 100 रुपए का लाभ हुआ, कितने में हुआ? 500 में।
अब निकालना है इसका परसेंटेज। तो हमने परसेंटेज मैंने आपको ये पढ़ाया था, किसी भी भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए, किसी भी भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए सदैव 100 से गुणा करते हैं, हमने पढ़ाया आपको। जी हाँ, अगर आप पेड क्लास के मेंबर होंगे तो आप पढ़े होंगे। यहाँ पे मल्टीपल 100 करेंगे। ये दो लड्डू से दो लड्डू खत्म, 5 कम 5, 5 दूना 10, 0, तो हमने देखा प्लस 20%। कहेंगे सर प्लस कहाँ से आ गया? तो इसके लिए लाभ दर्शाने के लिए हम लोग प्लस का यूज करेंगे और हानि को प्रदर्शित करने के लिए माइनस का प्रयोग करेंगे। बात समझिएगा, प्लस दर्शाने के लिए मतलब प्रॉफिट दर्शाने के लिए हम प्लस सिंबल का प्रयोग करेंगे, हानि दर्शाने के लिए माइनस सिंबल का प्रयोग करेंगे। कोई दिक्कत कोई समस्या हो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। आगे देखते हैं हम लोग। इसके बाद यहां तक सारे कॉन्सेप्ट आपको उम्मीद करते हैं क्लियर हो चुके होंगे। क्लियर? अब आगे देखते हैं, ध्यान से देखिएगा। अब इसके बाद एक अगला प्रश्न लेते हैं, सेम प्रश्न को लेंगे। राम 500 रुपए की एक रेडियो लाकर, 500 रुपए की एक रेडियो लाकर 480 रुपए में बेचता है, 480 रुपए में बेचता है। तो राम को इस सौदे में कितने परसेंट की हानि होगी? तो राम को इस सौदे में कितने प्रतिशत की हानि होगी? तो राम को इस सौदे में कितने प्रतिशत की हानि होगी? फटाक से बताइए जितने लोग लाइव देख रहे हैं। तरीका मैंने आपको बता दिया, मेथड मैंने बता दिया, फार्मूला यूज नहीं करना है, और मैंने फार्मूला यूज नहीं किया कि लाभ का परसेंट निकालने क्या होगा, हानि परसेंट निकालने क्या होगा, हमने कोई भी फार्मूला यूज नहीं किया। आइए देखते हैं। अब राम ने 500 रुपए की वस्तु खरीदी, कितने में बेच दी? 500 रुपए की वस्तु खरीदी और 480 रुपए में बेच दी। फायदा नहीं हुआ, घाटा हुआ, लॉस हुआ। कितने का लॉस हुआ? पता चला 20 रुपए की लॉस हुई, तो हमने लिखा 20 रुपए की लॉस हुई। कितने में हुई? हमेशा क्रय मूल्य में लॉस होता है, मैंने पहले बता दिया। तो भैया 500 में हुई बटे 500। क्लियर? परसेंटेज के लिए गुणे 100। ये दो लड्डू दो लड्डू से कट गया, 5 एकम 5, 5 चौके 20, तो क्या आया?
4% की हानि। क्या हो गई? 4% की हानि हो गई। उम्मीद करते हैं समझ में धीरे धीरे आपको आ रहा है। कोई दिक्कत, कोई समस्या? इस बात को समझिए, तथ्यों को समझिए। एक आध प्रश्न और लेते हैं, फिर हम इसके अन्य टॉपिकों पे चर्चा करना शुरू करेंगे। तो एक प्रश्न और लीजिएगा, फिर उसके बाद धीरे धीरे प्रश्न को टफ करते चलेंगे, लेकिन एकदम बेसिक से, बिना नियम बिना फॉर्मूले। जैसा कि मैंने आपको प्रारंभ में बताया, सवाल लिखिएगा, लेकिन उसके पहले अगर आप फेसबुक यूजर हैं तो E-Learning with Durgesh, Twitter है E-Learning with Durgesh, Instagram E-Learning with Durgesh और YouTube E-Learning with Durgesh, study with Durgesh sir दो चैनल है, दोनों को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के रखिएगा। और अगला सवाल लिखिएगा, रहीम 1200 रुपए की एक साइकिल खरीद कर लाया। रहीम 1200 रुपए की एक साइकिल खरीद कर लाया और उस पर 100 रुपए मरम्मत में खर्च किया और 100 रुपए मरम्मत में खर्च किया और 100 रुपए मरम्मत में खर्च किया। उसके बाद उस साइकिल को 1500 रुपए में बेच दिया और उस साइकिल को 1500 रुपए में बेच दिया, 1500 रुपए में बेच दिया। इस प्रकार रहीम को इस सौदे में कितने परसेंट की लाभ या हानि होगी? फटाक से कमेंट करके जवाब दीजिएगा। रहीम एक साइकिल 1200 रुपए में खरीद कर उस पर 100 रुपए की मरम्मत खर्च करने के बाद उस साइकिल को 1500 रुपए में बेच दिया, तो इस प्रकार रहीम को उस सौदे में कितने परसेंट की लाभ या हानि हुई? लगाइए आप लोग, सभी लोग फटाफट कमेंट करके जवाब दीजिए, क्योंकि क्लास ये लाइव चल रही है, हम आप लाइव पढ़ रहे हैं। जी हाँ, ये लाइव क्लासेस चल रही है हमारे और आपके बीच। आइए, इसके स्क्रीनशॉट आपने अगर रख लिया हो तो अच्छी बात है, नहीं रखा होगा तो फिर रख लीजिएगा। अगर आपको क्लास अच्छी लगे, आपको समझ में आया कॉन्सेप्ट, तो लोगों को बताइएगा, लोगों को शेयर करिएगा, लोगों तक पहुंचाइएगा वीडियो, अन्यथा नहीं करिएगा। जब आपको लग जाए आप संतुष्ट हो जाइएगा। और हम आपका कमेंट इसलिए नहीं लेते क्योंकि हम बात को बढ़ाना नहीं चाहते, तथ्यों को समझाने में विश्वास करते हैं। तो देखिए, और ऑनलाइन क्लास के नोट्स के लिए अगर आपको जुड़ना है तो 6306344367 पर व्हाट्सएप करके ऑनलाइन क्लास नोट्स संबंधित आप जानकारी। यहाँ पे रहीम जो था वो 1200 रुपए की साइकिल लाया, और जो मरम्मत पे खर्च करता है उसके बाद उपरिव्यय है, वो उपरिव्यय जो होता है वो हमेशा क्रय मूल्य में होता है। देखिए उसने 1200 का लिया और 100 रुपए जब मरम्मत पे खर्च करेगा तो कितना हुआ, 1300 रुपये। मतलब अब उसको साइकिल कितने का पड़ गई, 1300 रुपए की पड़ गई। और उस बंदे ने 1300 रुपए की जो साइकिल थी उसको कितने बेच दिया, उसको बेच दिया 1500। 1300 रुपए के साइकिल को उसने 1500 रुपए में बेच दिया। अब इस सौदे में ये देखना है उसे लाभ हुआ है हानि, साफ साफ दिख रहा है उसे 200 रुपए का प्रॉफिट हुआ, 1300 ज्यादा है, प्रॉफिट हुआ, कितने में हुआ 1300। परसेंटेज के लिए पूरे 100। ये लड्डू लड्डू से कट गया तो 200 बटा 13% का लाभ, 13 का 13 तो बचेगा कितना आपका 70 हो गया ना, 13 25 65, देखिए लगभग यही परसेंट आएगा क्या, इतने परसेंट का लाभ क्या होगा, 15 से 5 बटा 13% का लाभ, ठीक है। तो इस प्रकार हमने देखा कि जो रहीम था उसे इस सौदे में क्या होगा, 200 बटा 13% अर्थात 15 से 5 बटा 13% का लाभ होगा। देखिए कॉन्सेप्ट को आराम आराम से धीरे धीरे समझिए। अगर आपको समझ में आए, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए तब लोगों को शेयर करिए, तब लोगों को बताइएगा, अन्यथा नहीं बताइएगा। अब हम और आगे सवाल लेते हैं। अगर आपको समझ में आ रहा हो तो धीरे धीरे सवाल का लेवल बढ़ाना शुरू करें, तो धीरे धीरे जब लेवल बढ़ेगा आपके कॉन्सेप्ट भी धीरे धीरे क्लियर होंगे। एक सवाल और लीजिएगा, देखिएगा, सोहन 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 2100 रुपए का, 2100 रुपए का मोबाइल फोन खरीद कर, 2100 रुपए का मोबाइल फोन खरीद कर उसे 1995 रुपए में बेच दिया, 1995 रुपए में बेच दिया। इस प्रकार उसे इस सौदे में कितने प्रतिशत की लाभ या हानि हुई। इस प्रकार उसे इस सौदे में कितने प्रतिशत की लाभ या हानि हुई। जो लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट कमेंट करके जवाब देंगे। और ये क्लासेस आपके लिए लाइव चल रही हैं, ये बाद में भी आपके लिए लाइव चलेंगी। इसे देखिएगा, लोगों तक पहुंचाइएगा, शेयर करिएगा, ऑनलाइन क्लास से जुड़िएगा, जहाँ पे आपको online class, notes, PDF format में, प्रैक्टिस सेट, सभी चीज़ें आपको मिलती रहेंगी तब तक जब तक आपकी परीक्षाएं समाप्त ना हो, जिस परीक्षा के लिए आप दाखिला लेते हैं। आइए सवाल को फिर देखते हैं। कह रहा है कि कोई वस्तु था, मोबाइल था, सोहन ने 2100 रुपये में खरीद लिया, 2100 रुपये में वस्तु को खरीद लिया, लेकिन उसे बेची कितनी गई? 1995। कितने का? 1995 का, 1995 की बेची गई। जब उसे 1995 की बेच दी गई तो सौदे में फायदा हुआ या घाटा? आपने कहा सर इस सौदे में तो घाटा हो गया। कितने का घाटा हुआ? तो आपने देखा यहाँ पे 105 रुपए का नुकसान हुआ। क्लियर? 105 रुपए का फायदा, नुकसान हुआ, हानि हुई। कितने में हुआ? 2100 रुपए में। कितने में हुआ? 2100 रुपए में। बटा क्या लिखेंगे? 2100। परसेंटेज के लिए दो लड्डू से दो लड्डू कट गया, 21 इक्का 21, 21 25 105, तो कमी हुई है यहाँ पे -5%। इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे 5% की हानि होती है। क्या होती है? 5% की हानि होती है। क्लियर? इस प्रकार से हमने इस तथ्य को समझा, इस कॉन्सेप्ट को समझा, और एक बार, दो बार, ठीक, एक से दो बार हम लोग इस तथ्यों को पढ़ेंगे, समझेंगे और सभी लोगों तक। ये माइनस जो है ये हमेशा लॉस दिखाता है, माइनस में लॉस दिखाता है। 2100 रुपए के सामान 1995 रुपए में बेच रहे हैं तो घाटा हुआ, फायदा नहीं हुआ। कितने का? -5%, 5% का घाटा, 5% का लॉस। क्लियर? कोई डाउट किसी को? यह साफ साफ लिखा है -5%। माइनस का मतलब होता है नुकसान होना, माइनस का मतलब होता है घाटा होना।
तो आप इस तथ्य को समझिए, हल करिए। इसके बाद हम धीरे धीरे इसको बढ़ाते चलेंगे और आपकी स्पीड भी धीरे धीरे बढ़ती जाएगी। यहाँ तक किसी को दिक्कत, कोई समस्या हो तो कमेंट करके बताइए। एक प्रश्न, इसके बाद इसकी जो सीरीज है वो इसके बाद अगले सेशन में शुरू होगी। आज क्लास ज़्यादा लंबी ना हो, यहाँ पे ख़त्म करते हैं। फिर इसके बाद अगली क्लास, फिर अगली क्लास, फिर एक क्रमशः पढ़ते रहेंगे और आपको गणित एकदम आसान कर देंगे। अगर आपको लगी वो क्लास बेहतर है तो लोगों को बताइएगा। गणित के लिए, सामान्य अध्ययन के लिए E-Learning with Durgesh का प्लेटफॉर्म कि कोई भी प्रश्न नहीं लगा सकता, इस बात का यकीन मानिएगा। और बिना फार्मूले का गणित पढ़ाना ये बड़ी बात है, और पढ़ना उससे भी बड़ी बात है, उस तथ्यों को समझना उससे भी बड़ी बात है, और परीक्षा हॉल में जाना, सबसे ज्यादा स्कोर करना ये सबसे बड़ी बात है। और हमें सबसे बड़ी बात करके दिखाना है कि परीक्षा में जो प्रश्न की भाषा आती है, किताबों की जो प्रश्न की भाषा होती है, उस भाषा को रीड करना, उस भाषा को समझना, क्योंकि जब तक आप प्रश्न की भाषा नहीं समझेंगे तब तक आप सवाल पे पकड़ नहीं बना पाएंगे। आपने देखा होगा कि हम आप डायरेक्ट लाइव आते हैं और पढ़ाना शुरू कर देते हैं। पता है कैसे? इतना ज्यादा हम लोगों ने उस पर बेसिक अध्ययन किया है कि बिना किताब के पढ़ाते हैं। बहुत सारे लोग इसमें से होंगे जो हमसे ऑफलाइन भी पढ़े होंगे, वो इस बात को भली भांति जानते होंगे। मैं पूरी मैथमेटिक्स बिना किताब, जी हाँ, बिना किताब के, सामान्य अध्ययन की सीरीज जो भी पढ़ाता हूँ बिना किताब, इसलिए नहीं, हमने मेहनत की है, हमने बेसिक कॉन्सेप्ट को क्लियर किया है। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग कहीं भी पढ़ें, किससे भी पढ़ें, कभी भी पढ़ें, लेकिन सब चीज को एक एक करके तथ्यों को समझे, तब जाके आप बेहतर स्कोर कर पाएंगे। तो आज की क्लास यहाँ पे आज हम खत्म करते हैं और आप E-Learning with Durgesh से जुड़े रहिएगा। सभी क्लास की पहली नोटिफिकेशन हमारे टेलीग्राम पे जाती है। टेलीग्राम पे आप लोग durgeshsir सर्च करिएगा बिना स्पेस दिए और आपके सामने E-Learning with Durgesh आएगा, उसे जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आपको ऑनलाइन क्लास में जुड़ना है 6306344367 पर व्हाट्सएप करिएगा। वहां पे आपको व्हाट्सएप करने के बाद इससे संबंधित सभी जानकारियां उपलब्ध करा दी जाएंगी। ऑनलाइन क्लास, नोट्स, ये सभी चीज़ें यहाँ पे उपलब्ध करा दी जाएंगी। ठीक है, तो आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। E-Learning with Durgesh, Insta, Facebook, Twitter, आप जहां भी जिस भी सोशल प्लेटफॉर्म पे होंगे वहां पे आपको E-Learning with Durgesh मिलेगा, उससे जरूर जुड़िएगा। Best of luck. चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। ऑनलाइन क्लास में आपका मोस्ट welcome. जय हिंद, जय भारत।